Hello दोस्तों, इजी टू डिजाइन में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे आर्क कितने टाइप का होता है और इसे कैसे ड्रॉ करते हैं। तो चलिए आर्क ड्रॉ करते हैं। आर्क ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आपको एक प्लेन सेलेक्ट करना होगा, जैसा कि हमने पिछली Lecture में सीखा था। तो आप इन तीनों में से कोई एक प्लेन सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पे टॉप प्लेन सेलेक्ट करने वाले हैं। टॉप प्लेन सेलेक्ट करने के लिए टॉप प्लेन वाले आइकन पे राइट क्लिक करें और स्केच का जो आइकन है आप इस पे क्लिक करें। तो अब आप स्केच मोड में आ गए। अब हम यहाँ पे आर्क ड्रॉ करेंगे। दोस्तों, आर्क 3 टाइप्स का दिया गया है। उसे जानने के लिए Arccommand का जो आइकन है इसके बगल में एक छोटा सा एरो है, आप इस पर क्लिक करें। तो देखिए, पहला है Centerpointarc, दूसरा है Tangentarc और तीसरा है 3 पॉइंट आर्क। Arccommand में पहला है Centerpointarc, दूसरा है Tangentarc और तीसरा है 3 point arc. Centre point arc में क्या होता है कि पहले आपको सेंटर पॉइंट डिसाइड करना होता है, फिर आप दूसरा पॉइंट पे क्लिक करते हैं और फिर तीसरा पॉइंट पे क्लिक करते हैं, तब जाके आपका जो आर्क बनता है वो Centerpointarc होता है। दूसरा है Tangentarc. इसमें क्या होता है कि एक लाइन का 2 पॉइंट या फिर 2 लाइन होना ज़रूरी है, तभी आप टेंजेंट आर्क ड्रॉ कर पाएंगे। और तीसरा है 3 पॉइंट आर्क। इसमें क्या होता है कि आप पहला पॉइंट पे क्लिक करते हैं, फिर दूसरा पॉइंट पे क्लिक करते हैं और फिर तीसरा पॉइंट पे क्लिक करते हैं, तब जाके जो आपका आर्क बनता है वो 3 पॉइंट आर्क होता है। हम लोग ज़्यादातर 3 पॉइंट आर्क का यूज करते हैं। तो चलिए एक एक करके ड्रॉ करते हैं और देखते हैं ये कैसे परफॉर्म करता है। पहला है centre point arc. Centre point arc draw करने के लिए Arccommand का जो आइकन है इसके बगल में एक छोटा सा एरो है, आप इस पर क्लिक करें और Centerpointarc पे क्लिक करें। तो अब आपका Centerpointarc का कमांड एक्टिव हो गया। अब आप उस पॉइंट पे क्लिक करें जहां पे आप Centerpointarc का सेंटर चाहते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमने पिछली Lecture में सीखा था कि कोई भी स्केच ओरिजिन पॉइंट से स्टार्ट करें, जिससे कि आप स्केच को आसानी से फुल्ली डिफाइन कर पाएंगे। तो यहाँ भी हम centre point arc origin point से स्टार्ट करेंगे। तो ओरिजिन पॉइंट पे क्लिक करें और ऊपर की तरफ ड्रैग करें और दूसरा पॉइंट पे क्लिक करें और ड्रैग करें और तीसरा पॉइंट पे क्लिक करें। कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। तो अब आपका Centerpointarc बन के तैयार हो गया। अब इसमें डायमेंशन दीजिए। डायमेंशन देने के लिए स्मार्ट डायमेंशन पे क्लिक करें और आर्क पे क्लिक करें और इसका रेडियस 80 mm, एंटर, ओके। पर स्केच अभी भी अंडर डिफाइन है, इसे फुल्ली डिफाइन करने के लिए इसमें रिलेशन लगाना होगा। तो चलिए रिलेशन लगाते हैं। रिलेशन लगाने के लिए इस पॉइंट पे क्लिक करें और शिफ्ट के साथ ओरिजिन पॉइंट पे क्लिक करें और मेक हॉरिजॉन्टल, ओके। दूसरा इस पॉइंट पे क्लिक करें और शिफ्ट के साथ ओरिजिन पॉइंट पे क्लिक करें और मेक वर्टिकल और ओके। और इस डायमेंशन को ड्रैग करें इस साइड में, ओके। तो अब देखिए आपका स्केच फुल्ली डिफाइन हो गया। नेक्स्ट है Tangentarc. Tangentarc के लिए हमने आपको बताया था एक लाइन का दो पॉइंट। तो हम पहले लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन ड्रॉ करने के लिए Line Command का जो आइकन है इस पर क्लिक करें तो अब आपका Line Command एक्टिव हो गया। अब ओरिजिन पॉइंट पे क्लिक करें तो आपका लाइन ड्रॉ होना शुरू हो गया। और स्टॉप करने के लिए जहाँ पे आप स्टॉप करना चाहते हैं वहाँ पे क्लिक करें। तो हम यहाँ पे स्टॉप करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करें और कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। अब हम यहाँ पे Tangentarc ड्रॉ करेंगे। उसके लिए Arccommand का जो आइकन है इसके बगल में एक छोटा सा एरो है, इस पे क्लिक करें और Tangentarc पे क्लिक करें। तो अब आपका Tangentarc का कमांड एक्टिव हो गया। अब लाइन के इस पॉइंट पे क्लिक करें और ड्रैग करें और लाइन के दूसरा पॉइंट पे क्लिक करें और कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। अब इसमें डायमेंशन दीजिए। डायमेंशन देने के लिए स्मार्ट डायमेंशन पे क्लिक करें और इस आर्क पे क्लिक करें और इसका रेडियस 105 एंटर, ओके। अब देखिए आपका Tangentarc एक लाइन के दो पॉइंट की मदद से बनके तैयार हो गया। दूसरा हम दो लाइन ड्रॉ करेंगे और फिर वहाँ पे Tangentarc ड्रॉ करेंगे।
तो चलिए लाइन ड्रॉ करते हैं। लाइन ड्रॉ करने के लिए Line Command का जो आइकन है इस पर क्लिक करें, ओरिजिन पॉइंट पे क्लिक करें, ऊपर की तरफ ड्रैग करें और स्टॉप करने के लिए वहाँ पे क्लिक करें और कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। दूसरा लाइन ड्रॉ करने के लिए Line Command का जो आइकन है इस पर क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करें और ऊपर की तरफ ड्रैग करें और यहाँ पे क्लिक करें। कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। अब हम यहाँ पे Tangentarc ड्रॉ करेंगे। Tangentarc ड्रॉ करने के लिए Arccommand का जो आइकन है इसके बगल में एक छोटा सा एरो है, इस पर क्लिक करें और Tangentarc पे क्लिक करें। तो अब आपका Tangentarc का कमांड एक्टिव हो गया। अब आप इस पॉइंट पे क्लिक करें और ड्रैग करें और दूसरा इस पॉइंट पे क्लिक करें और कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। तो देखिए दो लाइन की मदद से आपने Tangentarc ड्रॉ किया है। अब इस आर्क पे क्लिक करें तो अब देखिए ये दो पॉइंट पे टेंजेंट है, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। दूसरा हम ऊपर की तरफ Tangentarc ड्रॉ करेंगे। उसके लिए Arccommand का जो आइकन है इसके बगल में एक छोटा सा एरो है, इस पर क्लिक करें और Tangentarc पे क्लिक करें। तो अब आपका Tangentarc का कमांड एक्टिव हो गया। अब आप इस पॉइंट पे क्लिक करें और ड्रैग करें और इस पॉइंट पे क्लिक करें। कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। अब इसमें डायमेंशन दीजिए। डायमेंशन देने के लिए स्मार्ट डायमेंशन पे क्लिक करें और इस लाइन पे क्लिक करें और इसका डायमेंशन 125 एंटर। दूसरा इस आर्क पे क्लिक करें और इसका रेडियस 60 एंटर, ओके। तो दोस्तों आपने देखा कितनी आसानी से हमने दो लाइन की मदद से Tangentarc ड्रॉ किया और स्केच को फुल्ली डिफाइन किया। तो आप भी कर सकते हैं, बहुत आसान है। नेक्स्ट है 3 Pointarc.
3 पॉइंट आर्क ड्रॉ करने के लिए Arccommand का जो आइकन है इसके बगल में एक छोटा सा एरो है, इस पर क्लिक करें और 3 पॉइंट आर्क पे क्लिक करें। तो अब आपका 3 पॉइंट आर्क का कमांड एक्टिव हो गया। अब आप पहला उस पॉइंट पे क्लिक करें जहां से आप 3 पॉइंट आर्क बनाना चाहते हैं। तो हम ओरिजिन पॉइंट पे क्लिक करें और दूसरा इस पॉइंट पे क्लिक करें और ऊपर की तरफ खींचें और यहाँ पे क्लिक करें। कमांड से बाहर जाने के लिए राइट क्लिक करें और सेलेक्ट पे क्लिक करें। तो आपका 3 पॉइंट आर्क बन के तैयार हो गया। अब इसमें डायमेंशन दीजिए। डायमेंशन देने के लिए स्मार्ट डायमेंशन पे क्लिक करें और इस आर्क पे क्लिक करें और इसका रेडियस 125 एंटर, ओके। बट ये आर्क अभी भी अंडर डिफाइन है। इसे फुली डिफाइन करने के लिए इसमें रिलेशन लगाना होगा। तो रिलेशन लगाने के लिए आर्क के इस पॉइंट पे क्लिक करें और शिफ्ट के साथ आर्क के इस पॉइंट पे क्लिक करें और मेक हॉरिजॉन्टल, ओके। दूसरा आर्क के इस पॉइंट पे क्लिक करें और शिफ्ट के साथ आर्क के सेंटर पॉइंट पे क्लिक करें और मेक हॉरिजॉन्टल, ओके। तो देखिए आपका 3 पॉइंट आर्क फुली डिफाइन हो गया। आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों हमें बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है। लाइक करें, comment करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।